हेलो फ्रेंड्स, एक्सरसाइज 11.1 से क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे। Curved surface area of a cone is 308 centimetre square. एक कोन का कर्व्ड सरफेस एरिया दे रखा है 308 centimetre square and its slant height is 14 centimetre और उसकी स्लांट हाइट दे रखी है 14 सेंटीमीटर। स्लांट हाइट ये तिरछी वाली साइड होती है, इसे हम एल से भी डिनोट करते हैं। Find number 1 radius of the base. इस कोन का जो बेस है जो कि सर्कुलर होता है, इसका आपको रेडियस फाइंड करना है नंबर 1, और number 2 total surface area of the cone, और फिर इसका टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना है। यानी जितना जितना भी इसका आउटर पार्ट है, जो आप ये ब्लू पार्ट देख रहे हो और ये नीचे जो बेस है सर्कुलर है जो येलो पार्ट देख रहे हो, ये दोनों इसका टोटल सरफेस एरिया है। ये आपको सेकंड नंबर पे फाइंड करना है। अब क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। जो हमें यहाँ पे गिवन है हम वहीं से स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन को। जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं ना, जहां पे आपको curved surface area, total surface area या फिर वॉल्यूम दे रखा हो किसी सॉलिड शेप का, तो वहीं से क्वेश्चन की शुरुआत होती है। यहां हमें curved surface area of cone 308 centimetre square दिया हुआ है, तो इसके अंदर curved surface area of cone का हम फॉर्मूला लगाएंगे और उसे इक्वल टू रखेंगे 308 के। तो जो इक्वेशन आएगी उसमें से हमें जो अननोन वैल्यू है वो पता चल जाएगी। तो curved surface area of cone का फॉर्मूला होता है पाई आर एल, ये बराबर 308 गिवन है। पाई की वैल्यू हम जानते हैं ये 22/7 होती है। आर यानी कि रेडियस, रेडियस तो हमें पता ही नहीं है क्वेश्चन में, ये तो हमको फाइंड ही करना है, तो आर को हम आर ही रख लेंगे, इनटू में एल, एल यानी कि स्लांट हाइट, ये क्वेश्चन में 14 सेंटीमीटर दे रखी है, इसकी जगह 14 रख लेंगे और ये बराबर 308। अब इसे सिंप्लीफाई करके यहां से आर आ जाएगा। यहां मैं 7 और 14 को कटते हुए देख रहा हूं, सेवन वन जार सेवन और सेवन टू जार हो गया 14। अब आर मेरे को चाहिए, इक्वेशन का रूल आपको पता है, जिस वेरिएबल की वैल्यू आपको चाहिए होती है उसको हम एक तरफ अकेला रख लेते हैं और उसके पास में जो चीजें होती हैं, जो नंबर होते हैं मल्टीप्लाई में, वो दूसरी तरफ डिवाइड में चले जाते हैं और जो डिवाइड में होते हैं वो मल्टीप्लाई में चले जाते हैं। तो यहाँ तो 308 अपनी जगह पे ही है, आर को अकेला रखना है, आर के मल्टीप्लाई में 22 और 2 हैं, ये दोनों 300 की तरफ जाकर डिवाइड में चले जाएंगे, यानी नीचे लग जाएंगे जाके। अब इसे सिंप्लीफाई हम कर लेते हैं तो, तो हमारा आर आ जाएगा। इसको हम काट लेते हैं, 308, 22 और ये 2 है, तो मैं इसको 2 से डिवाइड कर सकता हूँ। 2 वन ज़ार टू हो गया और जब इसे 2 से डिवाइड करेंगे तो ये 154 आ गया। अब 154 और 22 ये डायरेक्ट कट रहे हैं, 22 सेवन ज़ार होता है 154, तो 22 वन ज़ार 22 और 22 सेवन ज़ार होता है 154। नीचे कुछ नहीं बचा, वन वन ज़ार वन, ऊपर सेवन है तो सिर्फ सेवन आ गया। Therefore जो रेडियस है इस क्वेश्चन के अंदर वो तो है सेवन, तो नंबर वन पे हमें रेडियस फाइंड करना था, वो हमने फाइंड कर दिया है सेवन सेंटीमीटर। अब हमें टीएसए फाइंड करना है, यानी कि टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना है इस कोन का। अब टोटल सरफेस एरिया हम फाइंड कर देते हैं। Total surface area of cone, इसे आप शॉर्ट में भी लिख सकते हैं ऐसे TSA of cone. Total surface area of cone का हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला होता है pi R in bracket L plus R. अब इनके अंदर वैल्यू फिल कर लेते हैं। पाई की जगह ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है। रेडियस, रेडियस हमने फाइंड कर लिया है यहाँ पे सेवन सेंटीमीटर, तो यहाँ सेवन रख लेंगे। इन ब्रैकेट एल जो क्वेश्चन में दिया हुआ है फोर्टीन, तो यहाँ फोर्टीन रख लेंगे और प्लस में ये आर, आर हमारा सेवन है, यहाँ सेवन फिल कर लेंगे। अब इसे सिंप्लीफाई करते ही आपका टीएसए आ जाएगा। सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ सेवन से सेवन पूरा पूरा कट गया, ये ट्वेंटी टू और ब्रैकेट के अंदर फोर्टीन और सेवन होता है ट्वेंटी वन, तो इनटू में ट्वेंटी वन। अब इनका प्रोडक्ट कर लेते हैं। ट्वेंटी वन को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करना है, ट्वेंटी वन टू ज़ार हो गया फोर्टी टू, ये क्रॉस ट्वेंटी वन टू ज़ार अगेन फोर्टी टू, ये टू, ये सिक्स और ये फोर, फोर हंड्रेड सिक्सटी टू आंसर आया है फोर हंड्रेड सिक्सटी टू। और क्वेश्चन के अंदर जो यूनिट चल रही है वो चल रही है सेंटीमीटर की, तो सेंटीमीटर का स्क्वायर लगेगा क्योंकि हमने एरिया निकालना है, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये मेरा सेकंड पार्ट का आंसर है। फर्स्ट पार्ट का आंसर मेरा यहाँ पे ऐसे करके लिख देंगे, therefore radius is equal to seven centimetre. तो दो चीजें पूछी थी हमने, दोनों क्वेश्चन के अंदर निकाल दी। क्वेश्चन खत्म।